Hello everyone, welcome to this challenge zoologynotes's। आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगी PHYSIOLOGICAL ANATOMY OF KIDNEY। ये जो टॉपिक है ये एग्जाम में अधिकतर लॉन्ग में पूछा जाता है और ये टॉपिक बहुत ही अच्छा है क्योंकि इसके हर एक कंटेंट में क्या है, फिगर इंक्लूड है। तो क्या होता है PHYSIOLOGICAL ANATOMY OF KIDNEY? First introduction, man has two kidneys, they are the metanephros और एडवांस किडनी। ह्यूमंस में जो होता है दो किडनी होता है मेंस में, और क्या होता है ये एक तरह का मेटानेफ्रस होता है या फिर बोल सकते हैं एक तरह का एडवांस टाइप का किडनी होता है। They are located in the abdomen, one on either side of the vertebral column. ये जो होता है ना ये एब्डोमेन में वर्टिब्रल कॉलम के दोनों ओर मौजूद होता है। The two kidney are not located at the same level, the right kidney is slightly lower than the left one. जो होता है ना ये जो दोनों किडनी जो होता है ये एक जगह पर स्थित नहीं होता है। जो right kidney जो होता है ना वो थोड़ा सा लोअर होता है लेफ्ट वन के लेफ्ट वन से। This is because the right side of abdomen is occupied by the liver. ये थोड़ा सा लोअर होता है क्योंकि कारण ये है ना कि एब्डोमेन के राइट साइड पर लीवर का मतलब जगह होता है। स्ट्रक्चर ऑफ किडनी, यहाँ पे आपको एक फिगर ड्रॉ करना है, वो फिगर मैं आपको दिखा देती हूँ। ये फिगर है मैन के यूरिनरी सिस्टम का, और ये फिगर आप बना सकते हैं। अगर टाइम कम मिले तो इस फिगर को आप स्किप भी कर सकते हैं। नीचे लिख दीजिएगा figure urinary system of man. Structure of kidney, kidney का स्ट्रक्चर कैसा होता है? It has, it is bean shaped. The outer surface is convex, convex and inner surface is concave. ये जो होता है किडनी जो होता है बीन शेप में होता है और इसका जो आउटर सरफेस जो होता है ना वो कॉन्वेक्स होता है और अंदर का सरफेस जो होता है वो कॉनकेव होता है। The inner surface has a deep notch called hilus. इसके अंदर का जो सरफेस है ना उसमें थोड़ा एक तरह का एक खांचा जैसा मौजूद होता है जिसको हिलस कहा जाता है। In a section of kidney the peripheral portion appears dark reddish brown and the central portion appear light red. अगर किडनी का सेक्शन को देखा जाए तो इसका जो पेरिफेरल पोर्शन होता है ना ये डार्क रेडिश ब्राउन कलर का होता है और सेंट्रल पोर्शन जो इसका होता है वो लाइट रेड में होता है। The peripheral area is called cortex and central area is called medulla. इसके पेरिफेरल एरिया को कॉर्टेक्स कहा जाता है और सेंट्रल एरिया को मेडुला कहा जाता है। Each kidney contains 10 to 15 pyramids. These pyramids are separated by the projection of cortex called renal column of Bertin. ये जो इसके किडनी में होता है ना 10 से 15 पिरामिड्स पाए जाते हैं और पिरामिड एक दूसरे से अलग होते हैं एक तरह के कॉर्टेक्स के प्रोजेक्शन के द्वारा, जिसको कहा जाता है renal column of Bertin. Each pyramid has thousand of tubules called uriniferous tubule. हर एक पिरामिड में थाउजेंड ऑफ ट्यूब्यूल्स पाए जाते हैं जिनको यूरिनिफेरस ट्यूब्यूल्स कहा जाता है। यहाँ पर भी आपको एक फिगर ड्रॉ करना है। ये फिगर है आपका मैन का किडनी का, ये फिगर जरूर ड्रॉ कीजिएगा। आप चाहे तो फर्स्ट वाले के स्किप कर सकते हैं लेकिन इसको स्किप नहीं कीजिएगा, ये फिगर आप जरूर बनाइएगा।
उसके बाद है nephron. Nephron is the structural and functional unit of the kidney. Kidney का सबसे मेन यूनिट है nephron, जो एक तरह का स्ट्रक्चर और फंक्शन यूनिट होता है। जैसे हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम का अगर कोई फंक्शन यूनिट होता है तो वो न्यूर न्यूरॉन होता है, उसी तरह जो हमारे किडनी का जो होता है वो nephron होता है। It is also called uriniferous tubule, इसको दूसरा नाम यूरिनिफेरस ट्यूब्यूल्स भी कहा जाता है। A nephron consist of twisted tubule closed at one end, one open at the outer end and a network of associated blood. ये जो nephron जो होता है ये एक तरह का ट्विस्टेड ट्यूब्यूल होता है, मतलब दो, एक होता है ना, एक तरह का ट्यूब्यूल होता है घुमावदार, एक जिसका होता है ना एक छोर बंद होता है तो दूसरा छोर जो होता है वो खुला होता है, और ये एक तरह का नेटवर्क होता है एसोसिएटेड ब्लड का। Each kidney of man is formed of about 1 to 1.3 millions of nephron. अगर मेंस का किडनी, हर एक किडनी जो होता है ना वो बना हुआ रहता है एक से 1.3 मिलियन nephron का बना हुआ होता है। The number of nephron decreases after 45 to 50 years at the rate of 1 percentage every year. एक नंबर जो nephron का जो संख्या होता है ना वो 45 से 50 ईयर के बाद क्या होता है, हर एक, हर एक साल 1% तक घटते जाता है उसका rate. Types of nephron, nephron कितने तरह का होता है? Human kidney has two types of nephron, they are, human kidney का जो होता है वो nephron दो तरह से होता है, जैसे कि पहला cortical nephron, the Malpighian corpuscles are in the outer cortex. इस तरीके का nephron क्या होता है, माल्फिजियन कॉर्पसल्स जो होता है ना वो बाहर की तरफ होता है। 85% परसेंटेज ऑफ nephron this type, इसका 85% nephron जो होता है बस कॉर्टिकल nephron की तरह ही होता है। उसके बाद सेकेंड है juxtamedullary nephron, the Malpighian corpuscles remain in the inner cortex near the medulla. इस तरीके का जो nephron जो होता है वो माल्फिजियन कॉर्पसल्स जो होता है वो अंदर की तरफ होता है, सामने मेडुला के सामने। उसके बाद है parts of nephron. Each nephron consist of two parts namely, nephron का जो होता है बेसिकली दो पार्ट होता है, पहला माल्फिजियन कॉर्पसल्स, दूसरा रेनाल ट्यूब्यूल। इस चार्ट के द्वारा आप इजी समझ सकते हैं कि कैसा मतलब पार्ट होता है nephron का। Nephron का दो पार्ट होता है, माल्फिजियन कॉर्पसल्स और रेनाल ट्यूब्यूल। माल्फिजियन कॉर्पसल्स दो भाग में बांटा जाता है, बोमन कैप्सूल और glomerulus. और रेनाल ट्यूब्यूल जो होता है वो तीन भाग में बांटा जाता है, proximal convoluted tubule, Henle loop और distal convoluted tubule. Henle loop जो होता है वो तीन तरह का होता है, descending limb, hairpin bend, ascending limb. Descending limb दो तरह का होता है, thick descending segment, thin descending segment. और जो असेंडिंग लिम्ब होता है वो भी दो तरह का होता है, थिन असेंडिंग सेगमेंट और थिक असेंडिंग सेगमेंट। और नीचे लिख दीजिएगा कंपोनेंट ऑफ ए nephron. इसको अगर बनाइएगा तो होता है ना कि आप थोड़ा में मतलब थोड़ा थ्योरी में कम कर सकते हैं।
पहला माल्फिजियन कॉर्पोसल्स, ये क्या होता है? The Malpighian corpuscles is a glomerular structure located at one end of the nephron. ये जो माल्फिजियन कॉर्पोसल्स जो होता है एक तरह का ग्लोबुलर स्ट्रक्चर में पाया जाता है और ये मौजूद होता है nephron के एक साइड में, मतलब nephron के एक छोर पर माल्फिजियन कॉर्पोसल्स मौजूद होता है। It is also called renal corpuscles, इसको रेनाल कॉर्पोसल्स भी कहा जाता है। It is the filtration unit of the nephron. ये जो nephron का होता है ना, ये nephron का filtration यूनिट होता है। The Malpighian corpuscles is formed of two component, namely Bowman capsule और glomerulus. माल्फिजियन कॉर्पोसल्स जो होता है वो दो कंपोनेंट का बना हुआ होता है, वोमेन कैप्सूल और glomerulus का। यहाँ पे आपको माल्फिजियन कॉर्पोसल्स का फिगर बनाना है, वो मैं आपको दिखा देती हूँ। ये फिगर है आपका माल्फिजियन कॉर्पोसल्स का, ये फिगर आप जरूर ड्रॉ कीजिएगा। आप चाहे तो कंपोनेंट को स्किप कर सकते हैं जो मैं उतना चार्ट दिखाई, बाकी आपको ये लिखना होगा, ये फिगर जो आपको ड्रॉ करना होगा माल्फिजियन कॉर्पोसल्स का। Bowman capsule is a double walled cup. ये जो वोमेन कैप्सूल जो होता है ना, दो लेयर का कप होता है, मतलब होता है ना दो दीवार का कप जैसा इसका स्ट्रक्चर होता है। The glomerulus and Bowman capsule are together called Malpighian corpuscles. Glomerulus और वोमेन कैप्सूल मिल, साथ मिल के माल्फिजियन कॉर्पोसल्स बनाता है, या फिर उसको कहा जाता है जब वो दोनों मिलता है तो। It capsule lead into the tubular portion. इसका हर एक कैप्सूल जो होता है वो लीड करता है ट्यूबुलर पोर्शन को। उसके बाद है renal tubule. The renal tubule is made और formed of three component. Renal tubule जो होता है वो तीन कंपोनेंट का बना हुआ होता है, proximal convoluted tubule, Henle loop और distal convoluted tubule. The proximal portion of the tubule arising from the Bowman capsule through into many coils called proximal convoluted tubule. ये जो प्रोक्सिमल पोर्शन जो होता है ना ट्यूब्यूल का, वो एराइज होता है, वो निकलता है वोमेन कैप्सूल से, और ये बहुत सारे पार्ट में ये थ्रो होता है एज ए कॉइल, उसको proximal convoluted tubule कहा जाता है। It leads into an U shaped portion called Henle loop. ये जो होता है ना, ये एक तरह के यू शेप्ड पोर्शन बनाता है जिसको हेनले लूप कहा जाता है। The thick of ascending limb continues into the distal convoluted tubule. ये इसका जो मतलब होता है ना, थिक ऑफ असेंडिंग लिम्ब का जो थिक होता है ना, वो कंटिन्यूस रहता है डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, ट्यूब्यूल में। A group of collecting duct unite to form a duct of Bellini. Collecting duct का जो होता है ना ग्रुप जो होता है यूनाइट करके एक तरह का फॉर्म कर, एक तरह का ये बनाता है, डक्ट ऑफ बेलिनी का फॉर्मेशन करता है। The duct of Bellini opens into a pyramid. जो डक्ट ऑफ बेलिनी होता है वो खुलता है पिरामिड में। The pyramid opens into the minor calyx. जो पिरामिड जो होता है वो खुलता है माइनर कैलिक्स में। थ्री और four minor calyx are unite to form a major calyx. जो होता है ना दो तीन से चार माइनर कैलिक्स मिलके मेजर कैलिक्स का फॉर्मेशन करता है। The major calyx is open into the pelvis. अब मेजर कैलिक्स जो होता है वो खुलता है पेल्विस में। This pelvis leads to the ureter. और ये जो पेल्विस है ये लीड करता है यूरेटर को। The ureter opens into the urinary bladder. और ये जो यूरेटर जो होता है ये खुलता है यूरिनरी ब्लैडर में। The urinary bladder opens out through the urethra. और यूरिनरी ब्लैडर ओपन होता है यूरेथ्रा के द्वारा। उसके बाद आपको ये फिगर ड्रॉ करना है। ये फिगर आपको बहुत ज़रूरी है बनाना। ये फिगर है आपका nephron का। कम्युनिटी में दे देंगे, वहाँ से आपको और अच्छा से दिखाई मिलेगा। आप चाहे तो वहाँ से स्क्रीनशॉट करके बना लीजिएगा। आप कलर पेन से ड्रॉ कीजिएगा, पिंक कलर का पेन से वो बहुत सुंदर लगेगा।